हेलो दोस्तों and welcome back my channel. जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं जून का महीना जो है वो चालू हो गया है और अभी हम लोग अपने मन में यही सोच रहे हैं कि जून के महीने में कौन से Coin में इन्वेस्ट किया जाए जिससे हमारा प्रॉफिट कुछ हो पाए, क्योंकि दोस्तों पैसे की जो है वो बहुत ज़्यादा कमी हो गई है सबके पास, क्योंकि मार्केट जो है वो बियर है और हम लोग सोच रहे हैं किस तरीके से अर्निंग किया जाए। तो आज दोस्तों मैं आपको ये लेके आया हूँ जून महीने के लिए Top 5 Coin, जिसमें आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं और टेक्निकल एनालिसिस भी करके दिखाऊंगा, जिससे आपको पता चल पाएगा किस एरिया में आपको उस Coin को बाय करना चाहिए। अगर वो Coin उस एरिया में है तभी आप उसको बाय कीजिए, अगर नहीं है तो आप उसको रहने दीजिए, क्योंकि दोस्तों अभी मैं चाहता हूं कि आप लोग प्रॉफिट ही निकालें, लॉस ना निकालें, क्योंकि वैसे ही लूना ने बाकी सारे Coin ने हमें यहाँ पर लॉस दिया है। तो मैं चाह रहा हूँ इन पांचों Coin में आप प्रॉफिट कमाएं। इसीलिए दोस्तों अगर वो Coin उस एरिया पे है तो आप इसको बाय कीजिएगा, नहीं तो रहने दीजिए। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करेंगे, पर शुरू करने से पहले अगर आपको मेरे से कुछ पूछना है, पर्सनली बात करना है तो नीचे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा TELEGRAM चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा जो सबसे पहला Coin रहेगा वो है चैन लिंक। आप इसकी प्राइस देख सकते हैं, लगभग 7.43 डॉलर के आसपास ये चल रहा है। और मैं अगर आपको इसका टेक्निकल एनालिसिस करके दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका जो प्राइस है अगर 6.17 डॉलर के आसपास आता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं जरूर से जरूर। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया बना हुआ है जहां से ये बाउंस करता है। तो अगर ये इसके पास आता है तो आप इसको जरूर से बाय कीजिएगा। और हाँ, ऊपर में आप एक रेसिस्टेंस देख पा रहे होंगे जो कि 10 डॉलर के आसपास आता है, यहाँ पर बाय करेंगे और उसके ऊपर यहाँ पर ये वाला जो रेसिस्टेंस बना हुआ है 10 डॉलर के आसपास, वहां पर आपको सेल कर देना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ से रिजेक्शन भी हो सकता है, इसलिए आप जरूर से सेल कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये था हमारा पहला Coin. अगर हम बात करें यहाँ पर दूसरे Coin की तो वो है दोस्तों हमारा बीएनबी Coin, जो कि बाइनेंस का नेटिव Coin है। और इसकी प्राइस की बात करें तो 297 डॉलर अभी इसकी प्राइस चल रही है। और बात करें इसकी टेक्निकल एनालिसिस की, क्योंकि इस Coin को तो आप लोग जानते हैं, तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका जो एक सपोर्ट बना हुआ है वो लगभग 288 डॉलर पे इसका काफी अच्छा खासा एक सपोर्ट बना हुआ है, जहां से आशा है कि ये पंप करेगा। लेकिन अभी 297 डॉलर इसका प्राइस चल रहा है। तो अगर इसका प्राइस 288 डॉलर के आसपास आता है और वहां से पंप करने की कोशिश करता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। मस्त Coin रहेगा ये आपके लिए इस महीने खासकर। और देख सकते हैं यहाँ पर काफी ज्यादा आशा है कि यहाँ से जो इसका प्राइस है वो पंप करेगा और लगभग 363 डॉलर के आसपास इसका एक रेसिस्टेंस बना हुआ है, जहां से ये हो सकता है रिजेक्शन भी ले।
तो वहां पर आपको सेल भी करना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप सेल नहीं करेंगे तो इसके जिम्मेदार मैं नहीं रहूंगा, आप ही खुद रहेंगे, क्योंकि मैंने आपको कहा है कि सेल भी करना है। यहाँ पर आपने बाय किया और उसके ऊपर 363 डॉलर पे जैसे ही आता है आपको स्टॉप लॉस लगा देना है, सेल कर देना है। और अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पर अपने तीसरे कॉइन की तो वो है अवलांच AVAX। इसका शॉर्ट फॉर्म है, 24 डॉलर के आसपास ये चल रहा है और ये कॉइन काफी अच्छा कॉइन है। हालांकि ये भी काफी ज्यादा डंप किया है बाकी सारे ऑल्ट कॉइन के साथ, लेकिन अगर हम इसका टेक्निकल एनालिसिस देखें तो लगभग 21 डॉलर के आसपास इसका एक सपोर्ट एरिया बना हुआ है, जहां से आशा है ये पंप करेगा। देख सकते हैं काफी बार यहां से पंप भी किया है और फिर यहाँ पर जो ऊपर एक रेसिस्टेंस बना हुआ है जो कि लगभग 29 डॉलर के आसपास है, वहां से ये रिजेक्शन लेता है और अभी इसका प्राइस चल रहा है 24 डॉलर। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं लगभग अगर ये 21 डॉलर के आसपास मिलता है तो आप इसको जरूर से बाय कीजिएगा और ये काफी अच्छा कॉइन है। और हाँ, 29 डॉलर के आसपास आप इसको सेल भी कर सकते हैं, तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पर अपने चौथे कॉइन की तो वो होने वाला है हमारा XRP। 0.39 dollar के आसपास इसका प्राइस चल रहा है। और अगर हम बात करें इसकी टेक्निकल एनालिसिस की तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं लगभग 0.37 डॉलर के आसपास इसका एक सपोर्ट बना हुआ है। हालांकि इसका जो प्राइस है वो 0.39 चल रहा है, तो ज्यादा फर्क नहीं है। अगर ये आपको 0.37 डॉलर के आसपास मिलता है सपोर्ट एरिया के आसपास यहाँ पर, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। और ऊपर एक रेसिस्टेंस बना हुआ है जो कि है 0.51 डॉलर, तो यहाँ पर आप इसको सेल भी कर सकते हैं। हालांकि मैं यहाँ पर आपको सेल करने के लिए नहीं कहूंगा, मैं आपको इससे पहले ही सेल करने के लिए कहूंगा। लगभग इसका प्राइस जो है वो 244 डॉलर या फिर 250 डॉलर के आसपास आता है, तो आप इसको सेल कर सकते हैं और यहां से भी आप अच्छा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और अगर हम बात करें यहां पर अपने आखिरी कॉइन की तो वो रहेगा दोस्तों हमारा कार्डेनो ADA, जहां पर आप लोग इसको देख सकते हैं 0.55 डॉलर के आसपास इसका जो प्राइस है वो चल रहा है। अगर हम बात करें टेक्निकल एनालिसिस की तो लगभग 0.44 डॉलर के आसपास इसका एक सपोर्ट बना हुआ है, जहां से आप देख सकते हैं दो बार ये पंप कर चुका है। तो आशा ये है कि इस बार दोबारा पंप करेगा। 0.56 डॉलर चल रहा है। अगर हम देखते हैं कि इसका जो प्राइस है वो और नीचे आता है तो 0.44 डॉलर के आसपास आप इसको बाय कर सकते हैं। और हाँ, 0.80 डॉलर के आसपास आप इसको सेल भी कर दीजिएगा। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। एक छोटा सा रेसिस्टेंस बना हुआ है, लेकिन हाँ, बियर मार्केट में एक छोटा सा रेसिस्टेंस भी बहुत बड़ा काम आता है, तो इसलिए आप यहाँ पर इसको सेल कर सकते हैं। तो कहाँ पर आपको बाय करना है, कहाँ पर आपको सेल करना है, दोनों चीज मैंने आपको डिटेल के साथ बता दिया है इस वीडियो में। तो आशा करता हूं दोस्तों आप इससे कुछ प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। हम मिलेंगे आपको ऐसी वीडियो में। Bye bye, see you next time.